देखो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Chepauk Super Gillies versus iDream Tiruppur Tamizhans यानी C S G versus I T T के बीच होने वाले टी एन पी एल दो हज़ार तेईस के मैच नंबर पांच की ड्रीम इलेवन प्रेडिक्शन और ड्रीम इलेवन टीम के बारे में। और देखो दोस्तों, ये वाला मैच फिर से खेला जाएगा S N R college cricket ground Coimbatore में पंद्रह जून को शाम को सवा सात बजे मैच स्टार्ट होगा। देखो दोस्तों, इन दोनों टीमों ने जो अपना लास्ट वाला मैच खेला था ना, जो मैच यहाँ पे Chepauk Super Gillies की टीम ने खेला था ना, वो मैच Chepauk Super Gillies की टीम इजीली जीत गई थी। और उस मैच के अंदर प्रदोष रंजन पोल, एन जगादीसन और बाबा अपराजित जैसे प्लेयरों ने कमाल का परफॉर्मेंस दिया था। वहीं देखो दोस्तों, जो मैच I T T की टीम ने खेला था लास्ट मैच, वो मैच I T T की टीम हार गई थी और उस मैच के अंदर विजय शंकर और आर साई किशोर ने कमाल का परफॉर्मेंस दिया था। तो देखो दोस्तों, क्या ये पांच छह प्लेयर फिर से ड्रीम टीम के टॉप प्लेयर रहने वाले हैं या कोई और प्लेयर आपके लिए बाजी मार सकता है, जानने के लिए वीडियो को पूरा याद से देख लीजिएगा। और सबसे बड़ी बात यहां पे देखो दोस्तों, टी एन पी एल के अंदर भी इंपैक्ट प्लेयर वाला रूल है, तो ऐसे में जो फाइनल इंपैक्ट प्लेयर वाला कौन रहेगा, क्या रहेगा, प्लेइंग इलेवन आएगी ना, वो चीज मैं आपको सारी Telegram पे बताऊंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर लो। वहीं देखो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा, लाइक करना बिल्कुल फ्री है। अब देखो दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Chepauk Super Gillies ने जो अपना लास्ट मैच खेला था उसके बारे में। देखो दोस्तों, इसी ग्राउंड के ऊपर इसी साल टी एन पी एल दो हज़ार तेईस के अंदर Chepauk Super Gillies की टीम यानी C S G की टीम ने सेलम स्पार्टन के खिलाफ एक मैच खेला है और वो मैच Chepauk Super Gillies की टीम बावन रन से जीत गई थी। उस मैच में अगर हम C S G की तरफ से बात करें तो प्रदोष रंजन पोल ने अट्ठासी रन बनाए, एन जगदीशन ने पैंतीस रन बनाए, बाबा अपराजित ने अट्ठाईस रन दो विकेट, संजय यादव ने इकतीस रन बनाए, राहिल शाह को एक विकेट, एस हरीश कुमार को एक विकेट, एम सिल्बासरन को एक विकेट, रोकी भास्कर को दो विकेट और एम विजू अरुल को दो विकेट मिले थे। और इन प्लेयरों ने टॉप का परफॉर्मेंस देके ड्रीम टीम में जगह बनाई थी C S G की तरफ से। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें I T T की, तो देखो दोस्तों I T T की टीम ने भी इस साल तमिलनाडु प्रीमियर लीग के अंदर एक मैच खेला है और वो मैच खेला था लाइका कवई किंग्स यानी एल के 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 खिलाफ, लेकिन I T T की टीम वो मैच सत्तर नौ से हार गई थी। और I T T की तरफ से अगर हम बात करें तो विजय शंकर ने तीन विकेट लिए थे, दो रन बनाए थे, आर साई किशोर ने दो विकेट लिए थे, एक रन बनाया था, पी भुवनेश्वर ने एक विकेट लिए थे, बारह रन बनाए थे और तुषार रहेजा ने तैंतीस रन बनाए थे। और यही चार प्लेयर ड्रीम टीम में जगह बना पाए थे I T T की तरफ से।
अब देखो दोस्तों, अगर हम इस साल की प्लेयर लिस्ट देखें ना इन दोनों टीमों की, तो हाई चांस है C S G की टीम थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम हमें देखने को मिल रही है इस मैच के अंदर। एक चीज और भाइयों, पिच के बारे में थोड़ा बता देता हूं। देखो दोस्तों, जनरली यहाँ पे पिच है ना, उस पे स्पिनर को भी विकेट मिलते हैं और बैट्समैन भी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। लेकिन देखो दोस्तों, बैक टू बैक चार मैच ऑलरेडी इस ग्राउंड के ऊपर खेले जा चुके हैं। ऐसे में अगर यूज्ड विकेट यूज होती है तो ऐसे में यहाँ पे पिच थोड़ा स्लो भी हो सकती है और बॉलर ज्यादा डोमिनेट भी कर सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर जनरली तीन पिचेज है, तो कौन सी पिच पे मैच खेला जाएगा इसका अंदाजा हम बिल्कुल भी नहीं लगा सकते, ये तो हमें टॉस होने के बाद ही पता चलेगा। इसीलिए Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो और Telegram पे आपको ये सारी चीजें बताई भी जाएगी टॉस होने के बाद। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा। देखो दोस्तों, हमने इन दोनों टीमों का रिसेंट रिकॉर्ड देख लिया है इस वेन्यू के ऊपर और इस साल T N P L के अंदर भी इनका परफॉर्मेंस देख लिया है। अब देखो दोस्तों, हम स्टार्टिंग करते हैं मेन वीडियो की और बात कर लेते हैं C S G की तरफ से आपको क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है इस मैच के अंदर। देखो दोस्तों, चेन्नई सुपर गिलीज की तरफ से एन जगदीशन और प्रदोष रंजन पोल ओपनिंग करने आएंगे और तीन नंबर पे बाबा अपराजित आने वाले हैं। यानी देखो दोस्तों, ये जो तीन प्लेयर है ये हो गए टॉप ऑर्डर के। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो यू शशिदेव, संजय यादव, राजगोपाल सतीश और एस हरीश कुमार अच्छी खासी बैटिंग कर लेते हैं। यानी ये जो चार प्लेयर है ये मिडिल ऑर्डर के हैं। हालांकि देखो दोस्तों, इन चारों प्लेयरों का जो बैटिंग ऑर्डर है ना वो ऊपर नीचे हो सकता है, उसके बारे में आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद अगर हम बॉलिंग की बात करें तो एम सिल्बासरन, राहिल शाह, रामलिंगन रोहित, एम विजू अरुल और रोकी भास्कर, ये इनके पास पांच बॉलिंग ऑप्शन। और छठा बॉलिंग ऑप्शन लास्ट मैच में इनकी टीम ने यूज किया था एस हरीश कुमार को और सातवां बॉलिंग ऑप्शन यूज किया था बाबा अपराजित को। ये सात बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिलते हैं किसकी तरफ से, C S G की तरफ से। जिसमें से देखो दोस्तों, अगर हम बात करें ना तो रामलिंगम रोहित पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करने आएंगे एस हरीश कुमार के साथ। उसके बाद मिडिल ओवर के अंदर बाबा अपराजित, एम सिल्बासरन, राहिल शाह और भास्कर रोकी ने बॉलिंग की थी लास्ट मैच में और डेथ ओवर में बॉलिंग की थी एम विजू अरुल और रामलिंगन रोहित ने और एक आधे ओवर की बॉलिंग एस हरीश कुमार भी डेथ में कर सकते हैं। अब देखो दोस्तों, अगर हम बात करें इनकी तरफ से बैटिंग सिनेरियो तो लास्ट मैच के अंदर एन जगदीशन, प्रदोष रंजन पोल, बाबा अपराजित और उसके बाद संजय यादव, इन चारों प्लेयरों ने बैटिंग से कमाल किया था।
यानी देखो दोस्तों, अगर आप टीम सिलेक्शन देखोगे ना यहाँ पे ज्यादातर लोगों का, तो एन जगदीशन को लोग टीम में लेंगे, प्रदोष रंजन पोल को टीम में लेंगे, बाबा अपराजित को टीम में लेंगे, उसके बाद संजय यादव को टीम में लेंगे, उसके बाद लास्ट मैच में एच हरीश कुमार ने एक विकेट लिया था, इसको टीम में लेंगे, उसके बाद लास्ट मैच में राहिल शाह ने एक विकेट लिया था, इसको भी टीम में रखने वाले हैं कुछ लोग, उसके बाद एम सिल्बासरन को टीम में रखने वाले हैं, उसके बाद लास्ट मैच में एम विजू अरुल ने दो विकेट ली थी, इसको भी टीम में रखेंगे, और रोकी भास्कर ने दो विकेट ली थी, इसको भी टीम में रखेंगे। यानी देखो दोस्तों, ज्यादातर जो लोग है ना वो C S G के फेवर में टीम बनाएंगे और ये जो सात आठ प्लेयर है ना उनके ऊपर ज्यादा फोकस करेंगे C S G की तरफ से। लेकिन कुछ प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल रह सकते हैं। उसमें सबसे पहला नाम है राजगोपाल सतीश। लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं की थी, लेकिन राइट आर्म मीडियम बॉलिंग और बैटिंग दोनों कर सकते हैं। अगर हम बात करें I T T के खिलाफ तो हिस्ट्री के अंदर दो मैचों में चार विकेट लिए हुए हैं I T T के खिलाफ, यानी इस टीम के खिलाफ काफी अच्छा परफॉर्मेंस है। दूसरा नाम है यू शशिदेव। देखो दोस्तों, लास्ट मैच में यू शशिदेव बहुत नीचे बैटिंग करने आए थे, लेकिन यहां पे अगर C S G के टॉप ऑर्डर के एक दो प्लेयर जल्दी आउट होते हैं ना, उस केस में यू शशिदेव थोड़ा ऊपर बैटिंग करने आ सकते हैं। और लास्ट ईयर एक मैच खेला था I T T के खिलाफ जिसके अंदर पैंतालीस रनों की एक शानदार पारी खेली थी। और उसके बाद ग्रैंड लीग का तीसरा नाम है रामलिंगम रोहित। हालांकि देखो दोस्तों, रामलिंगम रोहित के कोई खास रिकॉर्ड नहीं है I T T के खिलाफ, लेकिन देखो दोस्तों ये प्लेयर पावर प्ले में बॉलिंग करने आएगा और डेथ में भी बॉलिंग करने आएगा। लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला वो एक अलग बात है, लेकिन इस मैच में डिफरेंशियल निकल के आ सकते हैं। यानी ये जो तीन प्लेयर है ना, इनमें से आप एक एक प्लेयर को जी एल के अंदर रोटेट करने का रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। अब देखो दोस्तों, आपको बता दूं कि लास्ट मैच में C S G की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर थे भास्कर रोकी, जो कि सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग करने आए थे। लेकिन अगर C S G की टीम पहले बॉलिंग करती है उस केस के अंदर इनकी तरफ से जो इंपैक्ट प्लेयर रहेगा ना, वो या तो रहेगा प्रदोष रंजन पोल या रहेगा यू शशिदेव, इन दोनों में से कोई एक रह सकता है। और इनकी टीम एक चेंज और भी कर सकती है, इनकी टीम भास्कर रोकी या किसी और प्लेयर को बाहर बिठा के इस मैच में लोकेश राज को भी मौका दे सकती है। उसके रिकॉर्ड में आपको आगे बताऊंगा। तो ये देखो दोस्तों, मैं C S G की तरफ से प्लेइंग इलेवन का सिनेरियो देखने को मिल सकता है, क्या चेंजेस हो सकते हैं वो भी मैंने आपको बता दिए। अब देखो दोस्तों, इन प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। नारायणन जगदीशन यानी N Jagadeesan right handed batsman wicket keeper opening करने आते हैं। लास्ट मैच में पैंतीस रन बनाए थे, उससे पहले भी ठीक ठाक रिकॉर्ड कैरी करते हैं। उसके बाद Pradosh Ranjan Paul left handed batsman last match में अट्ठासी, लेकिन उससे पहले इतना कोई खास रिकॉर्ड है नहीं रिसेंट का। लास्ट मैच में कमाल का परफॉर्मेंस दिया था, लेकिन उससे पहले कोई खास रिकॉर्ड नहीं है।
उसके बाद मंथन कुमार को शायद मौका नहीं मिलेगा। Sanjay Yadav left handed batsman, left arm orthodox bowler, last match में इकतीस रन थे, उससे पहले पचपन, इक्कीस, चौवन, एक सौ तीन, सात, कमाल की फॉर्म से आए हैं। और देखो दोस्तों Sanjay Yadav last year T N P L का हाईएस्ट रन स्कोरर भी था। अगर देखो दोस्तों इनके टॉप ऑर्डर का यानी नारायणन जगदीशन और प्रदोष रंजन पोल में से कोई एक या दो प्लेयर जल्दी आउट होता है और संजय यादव की जल्दी बैटिंग आती है तो संजय यादव यहाँ पे जी एल के अंदर कैप्टन भी ट्राई किया जा सकता है ड्रीम इलेवन के ऊपर। हालांकि देखो दोस्तों एक बात और बता दूं कि यहाँ पे नारायणन जगदीशन और प्रदोष रंजन पोल, इन दोनों प्लेयरों का जो हेड टू हेड रिकॉर्ड है ना I T T के खिलाफ, वो दोनों ही प्लेयरों का रिकॉर्ड खराब है, इसीलिए मैंने आपको ये बात बताई। उसके बाद यू शशिदेव की बात करें, लास्ट मैच में चार रन बनाए थे, लेकिन लास्ट ईयर इसी टीम के खिलाफ एक मैच में पैंतालीस रनों की पारी खेली थी। उसके बाद राजगोपाल सतीश की बात करें, देखो दोस्तों रिसेंट फॉर्म की बात करें तो लास्ट के पांच मैचों में एक मैच में इकतीस रन है, लेकिन लास्ट ईयर टी एन पी एल दो हज़ार बाईस के अंदर इस टीम के खिलाफ दो मैचों में चार विकेट लिए थे, तो इस टीम के खिलाफ अगर बॉलिंग करने का मौका मिलता है तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद संतोष शिव की बात करें, लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, लेकिन देखो दोस्तों ये प्लेयर अगर खेलता है तो ओपनिंग करने आएगा। और रिसेंट रिकॉर्ड की बात करें तो इकतीस रन, आठ रन, नौ रन, अट्ठाईस रन, उनसठ रन। उसके बाद आर सीबी भी लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, लेकिन डोमेस्टिक रिसेंट रिकॉर्ड इसका भी काफी कमाल का है। उसके बाद बाबा अपराजित है, right handed batsman, right arm off break bowler, last match में उनतीस रन दो विकेट, उससे पहले चौवालीस रन, इकतीस रन, सैंतीस रन, बानवे रन, तिरसठ रन। और देखो दोस्तों लास्ट ईयर ना सेकंड हाईएस्ट रन स्कोरर था बाबा अपराजित टी एन पी एल के अंदर। उसके बाद हरीश एस कुमार है, लास्ट मैच में आठ रन एक विकेट, उससे पहले बैटिंग से कोई खास कमाल नहीं है लेकिन बॉलिंग करता है। उसके बाद लोकेश राज, देखो दोस्तों लोकेश राज लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, लेकिन राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं। अगर हम बात करें तो लास्ट के पांच छह मैचों में तो एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, ये इनका रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। उसके बाद देखो दोस्तों इनके अगर हम बॉलिंग की बात करें तो Rahil Shah left arm orthodox bowler, last match में एक विकेट, उससे पहले पांच मैचों में आप एक मैच छोड़ दो, हर मैच में विकेट निकाले हैं। M Silvasaram left arm orthodox bowler, last match में एक विकेट, उससे पहले पांच में से तीन मैचों के अंदर विकेट निकाले हैं। उसके बाद बी रोकी लास्ट मैच में इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आए थे, दो विकेट निकाल के लेके चले गए थे, लेकिन इस मैच में अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो उस केस के अंदर हो सकता है प्रदोष रंजन पोल या यू शशिदेव में से कोई आपको इंपैक्ट की लिस्ट में देखने को मिल जाए। उसके बाद अगर हम बात करें तो M Viju Arul right arm medium bowler, last match में दो विकेट लिए थे, उससे पहले भी आप ठीक ठाक रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। रामलिंगम रोहित, देखो दोस्तों लास्ट मैच के अंदर रामलिंगम रोहित को विकेट नहीं मिला था, लेकिन ये प्लेयर पावर प्ले में बॉलिंग करने आएगा और डेथ ओवर में बॉलिंग करने आएगा। अगर यहाँ पे C S G की टीम पहले बॉलिंग करती है तो ये प्लेयर थोड़ा इंपॉर्टेंट निकल के आ सकता है।
तो ये देखो दोस्तों, आपको सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है किसकी तरफ से, C S G यानी Chepauk Super Gillies की टीम की तरफ से। अगर आप चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और यहाँ पे ये हाई चांस है इनकी आपको प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है C S G की तरफ से। यहाँ पे मैंने आपको सेफ और रिस्की दोनों ऑप्शन बता दिए। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं I T T की आपको क्या पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, I T T की तरफ से लास्ट मैच में ओपनिंग करने आए थे तुषार रहेजा, उनके साथ आए थे एन एस चतुर्वेद और तीन नंबर बैटिंग करने आए थे के विशाल वैद्य। यानी ये तीन प्लेयर आपको देखने को मिले थे टॉप ऑर्डर के, जिसमें से Tushar Raheja left handed batsman है और विकेट कीपिंग भी करते हैं। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Vijay Shankar, are Sai Kishore, S Ganesh और बालचंद्र अनिरुद्ध ने मिडिल ऑर्डर की कमान संभाली थी और आर राजेंद्रन विवेक ने भी थोड़ी बहुत बैटिंग की थी। उसके बाद बॉलिंग की बात करें तो अजीत राम, एस मणिगंदन, गणेश प्रियस्वामी, पी भुवनेश्वरन, चार बॉलर ये, पांचवा बॉलर विजय शंकर और छठा बॉलर are Sai किशोर, इन छह बॉलरों का यूज किया था लास्ट मैच में I T T की टीम ने। हालांकि इनकी तरफ से राजेंद्रन विवेक भी बॉलिंग कर सकते हैं राइट आर्म मीडियम, लेकिन लास्ट मैच में इस प्लेयर को बॉलिंग नहीं दी गई थी। अब लास्ट मैच में इनकी तरफ से अगर हम बात करें तो तुषार रहेजा ने तीस पैंतीस रन बनाए थे, विजय शंकर ने तीन विकेट लिए थे, उसके बाद आर साई किशोर ने दो विकेट लिए थे। ये तीन प्लेयर ड्रीम टीम में। चौथा प्लेयर पी भुवनेश्वरन जो कि पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करने आया था, एक विकेट लिया था और बारह रन बनाए थे। यही चार प्लेयर इनकी तरफ से ड्रीम टीम में देखने को मिले थे। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे इनकी टीम थोड़ी सी वीक टीम है एज कंपेयर टू C S G, लेकिन इनकी टीम के अंदर अगर कोई पॉसिबल चेंज होगा ना तो एक चेंज तो ये हो सकता है एस गणेश और एन एस चतुर्वेद, इनका ओपनिंग ऑर्डर शिफ्ट हो सकता है। एस गणेश को इनकी टीम ओपनिंग करने भेज सकती है। वैसे भी टॉप ऑर्डर का बैट्समैन एस गणेश, और रिसेंट रिकॉर्ड की अगर हम बात करें ना एस गणेश की, तो मैं आपको एक सेकंड में दिखा देता हूं। एक रन लास्ट वाले मैच में बनाया था, उससे पहले सात उनसठ चौबीस पचास ग्यारह दस। अगर ओपनिंग करने आएगा तो जी एल का डिफरेंशियल निकल के आ सकता है। उसके बाद के विशाल वैद्य ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं, लास्ट मैच में थोड़ा फ्लॉप हो गए थे। उसके बाद देखो दोस्तों, लास्ट मैच के अंदर अगर हम बॉलिंग की बात करें ना तो अजीत राम भी फ्लॉप थे, एस मणिगंदन भी फ्लॉप थे और गणेशन प्रियस्वामी भी फ्लॉप थे। और गणेशन प्रियस्वामी को इनकी टीम ने पांच लाख प्लस रुपए में खरीदा है और टी एन पी एल के अंदर पांच लाख की अमाउंट बहुत ज्यादा होती है। पोटेंशियल काफी है प्लेयर के अंदर, पावर प्ले और डेथ में दोनों में बॉलिंग करने आएगा, जी एल का एक अच्छा ऑप्शन निकल के आ सकता है। अब देखो दोस्तों, लास्ट मैच के अंदर इनकी टीम ने पहले बॉलिंग की थी, इस वजह से इनका इंपैक्ट प्लेयर था के विशाल वैद्य।
लेकिन आपको एक बात बता दूं, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है उस केस के अंदर इनका इंपैक्ट प्लेयर हाई चांस है गणेशन प्रियस्वामी हो सकता है, और अगर ये प्लेयर इनका इंपैक्ट प्लेयर होगा ना तो इसका सिलेक्शन बहुत ही कम होगा। एक तो लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला उस वजह से सिलेक्शन कम होगा, दूसरी चीज क्या होगी कि यहाँ पे ये प्लेइंग इलेवन में इंक्लूड नहीं होगा तो लोग सोचेंगे आएगा या नहीं आएगा, उस वजह से सिलेक्शन कम होगा, और ये आएगा और इंपॉर्टेंट भी निकल के आ सकता है। बाकी ये आपको इनकी प्लेइंग इलेवन का सिनेरियो देखने को मिला था लास्ट मैच में। रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं, Tushar Raheja left hand batsman wicket keeper, last match में तैंतीस रन बनाए थे, उससे पहले भी ठीक ठाक रिकॉर्ड आप देख सकते हो। एस गणेश के रिकॉर्ड मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए। के विशाल वैद्या ने सोलह रन बनाए थे, लेकिन के विशाल वैद्या की रिसेंट फॉर्म देखो आप, चौरासी रन, पैंतालीस रन, उनचास रन, काफी अच्छा प्लेयर है, हालांकि लास्ट मैच में थोड़ा सा फ्लॉप हो गया था। उसके बाद बी अनुरुद्ध सीताराम लास्ट मैच के अंदर तीन रन, इस प्लेयर की अगर हम बात करें उससे पहले पांच मैचों में तो एक मैच में चौंतीस, एक मैच में इक्यावन रन। एन एस चतुर्वेद की बात करें लास्ट मैच में चार रन, उससे पहले सोलह, पंद्रह, तीन, चौंतीस, दस। उसके बाद एस राधाकृष्णन की बात करें तो आपको एवरेज ही फॉर्म देखने को मिल रही है। विजय शंकर ने लास्ट मैच में तीन विकेट लिए थे, बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे, इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उसके बाद जी प्रशांतले है, right right hand batsman, right arm off break bowling करते हैं, लास्ट मैच में खेलने का मौका नहीं मिला था। आर विवेक की बात करें तो लास्ट मैच में छह रन और बॉलिंग नहीं की थी, लेकिन उससे पहले अगर आप इस प्लेयर की फॉर्म देखोगे ना तो दो विकेट, इकसठ रन, पांच रन, यानी दो मैचों में तो कमाल का परफॉर्मेंस था, बॉलिंग बैटिंग दोनों कर सकते हैं। उसके बाद पी भुवनेश्वरन लास्ट मैच में एक विकेट बारह रन। उसके बाद अगर इनके बॉलिंग की बात करें तो देखो दोस्तों आर शाही किशोर है, left handed batsman, left arm orthodox bowler, last match में दो विकेट, उससे पहले दो दो एक एक तीन, हर मैच में विकेट निकाले लास्ट के पांच छह मैचों में। उसके बाद एक करपुस्वामी है जो कि लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। एस मणिगंधन की बात करें तो लास्ट के दो तीन मैचों में विकेट लेस है और लास्ट वाले मैच में विकेट लेस थे, तो ये प्लेयर थोड़ा डिफरेंशियल रह सकता है, ग्रैंड लीग का रिस्की ऑप्शन भी है। जी प्रेमा स्वामी यानी गणेशन प्रेमा स्वामी की बात करें, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं, लास्ट वाले मैच में विकेट लेस थे, लेकिन उससे पहले लगातार तीन मैचों में डोमेस्टिक में विकेट निकाले, सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। एस अजीत राम की बात करें, ये player left arm orthodox bowling कर लेता है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है, सिलेक्शन इसका भी कम रहेगा। त्रिलोक नाग लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, बाकी शायद किसी को मौका नहीं मिलेगा, और मिलेगा तो मैं आपको उनको रिकॉर्ड बता दूंगा। अगर यहां से आप बात करें ना तो एक तो जी प्रेमा स्वामी, उसके बाद दूसरे प्लेयर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो आर विवेक, राजेंद्रन विवेक, और तीसरा प्लेयर के विशाल वैद्य, ये तीन प्लेयर सिलेक्शन वाइज कम पोटेंशियल परफॉर्मेंस दे सकते हैं। बाकी सेफ तो आपको पता है तुषार रहेजा और विजय शंकर, आर साई किशोर और उसके बाद पी भुवनेश्वरन, जिनके ऊपर ज्यादातर लोग फोकस करेंगे। हाँ, एक प्लेयर एस अजीत राम भी थोड़ा डिफरेंशियल रह सकता है। अब देखो दोस्तों एक चीज और बता दूं, इनकी टीम के अंदर क्या है ना, तुषार रहेजा लेफ्टी बैट्समैन है, उसके बाद के विशाल वैद्य भी लेफ्टी बैट्समैन है, आर साई किशोर लेफ्टी बैट्समैन है, उसके बाद बी अनिरुद्ध भी लेफ्टी बैट्समैन है। कितने हो गए, एक दो तीन चार, और उसके बाद अजीत राम लेफ्टी, पांच हो गए लेफ्टी। पांच लेफ्टी का मतलब ऑफ ब्रेक स्पिनर की जरूरत पड़ेगी सामने वाली टीम से, तो यहाँ पे बाबा अपराजित फिर से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन, एक तो ऑफ ब्रेक बॉलर उसके बाद अगर यहाँ पे भास्कर रोकी इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आते हैं तो फिर से थोड़ा एक आधी विकेट निकाल सकते हैं। ये दो प्लेयर फिर से यहाँ पे चमक सकते हैं इस मैच के अंदर। बाकी देखो दोस्तों, मैंने यहाँ पे आपको I T T के सारे प्लेयरों का प्लेइंग इलेवन, रिकॉर्ड और एनालिसिस समझा दिया। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो दोस्तों, ड्रीम इलेवन की टीम बनाएंगे। सबसे पहले ये है सेफ टीम, बिल्कुल सेफ टीम, जिसके अंदर विकेट कीपर में लिया है एन जगदीशन, पी रंजन पोल और तुषार रहेजा को। बैटिंग में लिया है एस यादव को। उसके बाद ऑलराउंडर में लिया है बाबा अपराजित, विजय शंकर और हरीश कुमार को। उसके बाद अगर हम बॉलिंग की बात करें तो एम सिल्बासरन, राहिल शाह, आर साई किशोर और गणेशन प्रियस्वामी को लिया है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी यहाँ पे बिल्कुल सेफ ऑप्शन है बाबा अपराजित और विजय शंकर, यानी या captain Baba Aparajit, vice captain Vijay Shankar, या कैप्टन विजय शंकर और वाइस कैप्टन बाबा अपराजित, इनके साथ जा सकते हो। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे आर साई किशोर, इसको भी आप मौका दे सकते हो, प्लेयर तो ग्रैंड लीग का ट्रम्प भी निकल के आ सकता है। और चौथा ऑप्शन यहाँ पे एस यादव, यानी ये चार प्लेयर यहाँ पे सेफ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन निकल के आ रहे हैं स्मॉल लीग के अंदर। ये बिल्कुल सेफ टीम है। अगर इस टीम में कोई एक दो चेंज होगा वो मैं आपको Telegram पे बता दूंगा। अगर आपको बिल्कुल सेफ कैप्टनसी में जाना हो तो बी अपराजित और विजय शंकर के साथ जाओ। बाकी यहाँ पे आर साई किशोर का मेरे को थोड़ा ज्यादा चांस लग रहा है कि इस मैच में परफॉर्मेंस दे सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको एक मेरी मेगा ग्रैंड लीग की टीम दिखा देता हूँ। देखो दोस्तों, अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो तो आपको पता है कि रिस्क तो लेना पड़ेगा मेरे भाई, और यहाँ पे ये है रिस्क की टीम, और रिस्क लोगे तो ही सक्सेसफुल हो सकते हो। मैं ये नहीं कहता कि आप इस टीम को कॉपी करो, लेकिन आइडिया ले सकते हो। विकेट कीपर में एन जगदीशन, बैटिंग में यू शशिदेव और आर सतीश। उसके बाद ऑलराउंडर में बाबा अपराजित, विजय शंकर, हरीश कुमार और पी भुवनेश्वरन, और बॉलिंग में are Sai Kishore, Ganesh Priyaswamy, M Arul Viju और आर रोहित यानी रामलिंगम रोहित। कैप्टन बनाया है आर साई किशोर को, वाइस कैप्टन are Rohit को बनाया है। एक चीज बता देता हूं, इस टीम के अंदर मैं आपको थोड़ा सा, अगर आप थोड़ा सा रिस्क लो तो यहाँ पे पी भुवनेश्वरन की जगह यहाँ पे एस अजीत राम को मौका दे सकते हो या एस मणिगंधन को मौका दे सकते हो। और यहाँ पे देखो दोस्तों, सेफ जाना हो ना तो सिंपल सी बात है, इस टीम के साथ चले जाना, क्योंकि यहाँ पे मैंने प्रबोध रंजन पोल पे रिस्क लिया, एस यादव पे रिस्क लिया है। रिसेंट रिकॉर्ड देखते हुए अगर आप चाहो तो आप एन जगदीशन को भी जी एल की एक आधी टीम में उड़ाने का रिस्क ले सकते हो, वो आपकी पर्सनल चॉइस रहेगी, उसके ऊपर मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा। तो देखो दोस्तों, ये थी मेरी तरफ से C S G versus I T T के बीच होने वाले Tamil Nadu Premier League दो हज़ार तेईस के मैच की dream eleven team prediction, pitch report और प्लेइंग इलेवन। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।